आपने ये कहावत तो सुनी ही होगी कि अपने प्यार को पाने के लिए इंसान हर हद से गुजरने को तैयार हो जाता है। अब फिर चाहे उसे कुछ भी करना पड़े, अपने प्रेमी से मिलने के लिए बिहार की एक लड़की ने कुछ ऐसा ही कर दिखाया है। अपने प्रेमी से मिलने के लिए बिहार की एक लड़की रोज पूरे गांव को अंधेरे में रखा करती। बात है बिहार के बेतिया क्षेत्र की, जहां एक लड़की अपने प्रेमी से मिलने के लिए रोज पूरे गांव की बिजली काट दिया करती। जब पूरा गांव को रात को सो जाया करता था तो ये लड़की पूरे गांव की बिजली काट कर अपने प्रेमी से मिलने जाया करती थी। इस गर्मी में गांव के लोग काफी बिजली के जाने से परेशान हो गए थे और जब गांव के लोगों को इसकी भनक लगी तो उन्होंने इसकी जांच करना शुरू किया। तो एक रात दोनों आशिकों को रंगे हाथ पकड़ लिया। काफी दिनों से परेशान गांव का गुस्सा इन दोनों पर निकल गया और दोनों की पिटाई कर दी और इसके बाद ये वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हो गया। आपको बता दें कि इन दोनों के बीच काफी समय से प्रेम प्रसंग चल रहा था और गांव की मर्यादाओं के चलते दोनों प्रेमी एक दूसरे से मिल नहीं पाते थे, इसलिए दोनों ने अंधेरे में मिलने की एक योजना बनाई। जानकारी के मुताबिक रोज रात को प्रेमिका अपने प्रेमी से कहकर गांव में जिस ट्रांसफार्मर से बिजली की सप्लाई होती थी वहां से बिजली कटवा देती थी। प्रेमी ट्रांसफार्मर में लगे एबी एयर ब्रेक स्विच को नीचे गिरा देता था और लाइट कट जाती थी। इसके बाद दोनों एकांत जगह पर जाकर अंधेरे में एक दूसरे से मिलने पहुंच जाते थे, लेकिन गांव वालों ने एक रात इन दोनों की योजना पर पानी फेर दिया और दोनों को रंगे हाथों पकड़ लिया। वहीं ग्रामीणों की सूचना पर पहुंची पुलिस ने प्रेमी समेत तीन युवकों को हिरासत में लिया। युवकों को हिरासत में लिए जाने के बाद दोनों पक्ष के लोग थाने पहुंचे, जहां प्रेमी और प्रेमिका के परिजनों ने थाने में ही दोनों की शादी करने पर सहमति जता दी। पुलिस ने इस निर्णय के बाद हिरासत में लिए गए युवकों को छोड़ दिया।